इसको फुल थ्रेड देने पर यहाँ पर आप देखो सत्रह हज़ार आरपीएम आ रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा आरपीएम, देखो सत्रह हज़ार आरपीएम आ रहा है।
भाई ये है हमारे पास एक DVD player, इसको मैंने इलेक्ट्रिक कबाड़े के अंदर से पचास रुपए में परचेस किया है और इसके अंदर से निकलने वाला है बहुत सारा खजाना और साथ ही साथ में इसके अंदर से निकलने वाली है एक BLDC motor जो कि drone की मोटर होती है। आप सभी को यकीन नहीं होगा क्योंकि आप सभी ने DVD player को ओपन करके देखा हुआ है और उसके अंदर से कोई drone की मोटर नहीं निकलती है और चूना लगा दिया। लेकिन भाई मैं आप सभी को हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ में बोलता हूँ कि इसके अंदर से drone motor निकलती है, लेकिन आपको ध्यान रखना होगा हर एक DVD player के अंदर से drone की मोटर नहीं निकलती है।
क्यों, क्या हुई?
अब ऐसा DVD player कहाँ मिलेगा जिसके अंदर drone की मोटर होती है, वो सारा का सारा मैं इस वाले वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ। और साथ ही साथ उस drone की मोटर को आप कैसे निकाल सकते हो और उसके अंदर बहुत सारी वायरिंग होती है, तो कौन से वायरिंग के अंदर आपको यहाँ पर कनेक्शन करना है वो भी इस वाले वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूँ। भाई वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना क्योंकि आपके बहुत सारे पैसे बचने वाले हैं। BLDC motor मार्केट में चार सौ, पांच सौ और हजार रुपए तक आपको मिलती है और यहाँ पर तो आप देख सकते हो पचास रुपए के अंदर हमें BLDC motor और बहुत सारा यहाँ पर खजाना भी निकलने वाला है। तो चालू करते हैं फटाफट से इस वाली वीडियो को, चलते हैं स्टूडियो के अंदर। रुको रुको रुको, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फटाफट से कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए आप वीडियो को कहां से देख रहे हो। अब चलिए स्टूडियो के अंदर।
Mr. Dharoniya,
तो भाई ये हमारा DVD player है, इसके अंदर से हम यहाँ पर मोटर निकालेंगे और आपको दिमाग में चल रहा होगा कि ये आपको कहाँ पर मिलेगा, कितने रुपए का मिलेगा, कैसे आपको परचेस करना है, तो वो सभी की डिटेल मैं आपको वीडियो में बीच में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना, वरना स्किप हो गया तो आपको मिलने वाला नहीं है ये। और ये काफ़ी आसानी से मिल भी जाएगा आपको, आपके मार्केट में मैं आपको ऐसी जगह बताऊंगा जहाँ पर आप परचेस कर सकते हो। सबसे पहले इसको ओपन करते हैं यहाँ पर। तो गाइस यहाँ पर पीछे का पैनल खुल चुका है और आपको यहाँ पर बता दूं कि यहाँ पर देख सकते हो कि इसके अंदर बहुत सारी वायरिंग है, यहाँ पर एक पीसीबी है और इसका जो वायरिंग है बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मैं आपको वायरिंग भी पूरी इसे कंप्लीट करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना, अगर आपने स्किप कर दिया ना तो आपके बहुत सारा पार्ट्स यहाँ पर छूट सकता है। तो फाइनली गाइस यहाँ पर ये ओपन हो चुका है और आप देख सकते हो यहाँ पर इसका जो मैकेनिज्म है पूरा का पूरा सिंपल सा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो एक जो हमारा DVD player है उसको यहाँ पर घुमाने के लिए एक मोटर लगी हुई है और यहाँ पर आप देख सकते हो एक मोटर यहाँ पर लगी हुई है जो कि यहाँ पर हमारे जो देख सकते हो यहाँ पर जो इसको बाहर की साइड में अंदर की साइड में करती है, ठीक है। तो यहाँ पर एक मोटर तो ये हो चुकी है भाई, एक मोटर यहाँ पर ये हो चुकी है जो कि हमारी डिस्क घुमाती है और एक मोटर और इसके अंदर लगी हुई है जो आपको दिखा देता हूँ मैं कि यहाँ पर इसको हम बाहर निकालेंगे ना तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो इसके अंदर यहाँ पर लगी हुई है। तो भाई ये वाली जो मोटर है ना, ये जो देख सकते हो यहाँ पर छोटी सी मोटर है, लेकिन भाई ये जो मोटर है इसके अंदर स्टेपर मोटर लगी हुई है। तो भाई इसके अंदर तीन टाइप की मोटर दिखेगी आपको। एक तो यहाँ पर स्टेपर मोटर लग रही है मुझे ये, और हो सकता है ये दूसरी मोटर हो, लेकिन जहाँ तक मुझे पता है ये स्टेपर मोटर ही है। दूसरी बात, ये वाली जो मोटर दिख रही है आपको, ये वाली जो बहुत भाई वो ये bldc motor है, drone की मोटर जो होती है ना उसी टाइप की ये मोटर है। और यहाँ पर ये वाली जो मोटर है भाई, ये जो डीसी मोटर है हमारे जो टो इसके अंदर निकलती है डीसी मोटर, वो वाली मोटर है। अब भाई इसी के अंदर जो हमारे पास तीन मोटर है और तीनों मोटर अलग अलग टाइप की है। तो यार भाई ये जो मैंने पचास रुपए में परचेस किया है और इसके अंदर देख सकते हो कि कितना ज्यादा हमारा कंपोनेंट निकल चुकी है। और भी इसके अंदर बहुत सारी चीजें देख सकते हो। यहाँ पर एक झूला लगा हुआ है जो कि बाहर और अंदर बाहर हो सकता है। आप इससे ऑटोमेटिक जो हमारे डोर है वो बना सकते हो। और यहाँ पर आप देख सकते हो इसके अंदर बहुत सारे स्क्रू स्क्रू जो आप अपने प्रोजेक्ट में काम में यूज कर सकते हो। और यहाँ पर देख सकते हो इसके अंदर बहुत सारी, इसके अंदर जो मैग्नेट भी लगा हुआ है और यहाँ पे एक लेंस लगा हुआ है जो अपने प्रोजेक्ट के अंदर यूज ले सकते हो। यहाँ पर दो शाफ्ट मिल जाएगी आपको, जो भी आप कोई नया प्रोजेक्ट बना उसके अंदर यूज में ले सकते हो। और बहुत सारा सामान इसके अंदर देख सकते हो। यहाँ पर पीसीबी है, स्विचेस है बहुत सारे, और यहाँ पर सब कुछ सिस्टम है। तो अब भाई आपको मैं बता देता हूँ कि ये आपको कहाँ से परचेस करना है। तो भाई ये वाला जो सीडी प्लेयर होता है ना, ये वो लगा होता है हमारे कंप्यूटर के अंदर। कंप्यूटर जो होता है ना भाई उसके अंदर जिसको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं तो उसके लिए एक सीडी आती है, तो उसको यहाँ पर डालने के बाद में इसके अंदर यूज में लेते हैं हम, ठीक है। तो भाई ये जो आपको परचेस करना है ये कंप्यूटर रिपेयरिंग की शॉप पर आपको इजीली मिल जाएगा। और ये आपको पुराना वाला परचेस करना है, खराब वाला जो होता है ना वो वाला, क्योंकि नया परचेस करो तो काफी महंगा आएगा। अगर आप ये खराब वाला यूज करोगे तो आपको लगभग ज्यादा से ज्यादा तीस चालीस रुपए या पचास रुपए में आपको ईजिली मिल जाएगा, क्योंकि ये कबाड़े के अंदर तोलते हैं तो ये काफी कम रेट के अंदर जाता है, तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब भाई अगर आपको ये सौ रुपए में भी मिले ना तो भी मत छोड़ना, क्योंकि इसके अंदर आपको तीन तो मोटर मिल जाएगी और बहुत सारे इसका आपको जो जुगाड़ मिल जाएगा जो अपने प्रोजेक्ट के अंदर यूज कर सकते हो। और भाई ये जो DVD player है ये कंप्यूटर के अंदर वाला ही आपको लेना है। अगर आप जो हमारा दूसरा DVD player है उसका अगर यूज करोगे तो यहाँ पर जो मोटर लगी होती है ना वो हमारी नॉर्मल डीसी मोटर लगी होगी, जिसके आपको drone नहीं बना सकते हो। तो आपको ध्यान रखना है कंप्यूटर रिपेयरिंग की शॉप पर आपको जाना है, वहां से परचेज करना है। अब भाई यहाँ पर इसका जो drone का मोटर है वो हम निकालेंगे। भाई ये जो मोटर है ना ये एक पीसीबी के साथ में कनेक्ट होकर यहाँ पर लगी हुई है, तो आपको ध्यान रखना है कि इस पीसीबी को तोड़ तोड़ना नहीं है इसका, वरना इसका वायरिंग टूट जाएगा ना तो ये काम में नहीं आएगी फिर। तो भाई यहाँ पर हमारी drone की मोटर जो है BLDC motor यहाँ पर निकाल ली हमने। और अब यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको एक पट्टी जैसा दिखेगा, इसको यहाँ पर कट करना है, ठीक है। ये जो भाई हो इसकी वायरिंग होती है तो इसकी हमें जरूरत नहीं है, यहाँ पर हम इसकी डायरेक्टली वायरिंग कर देंगे। तो भाई ये है हमारी BLDC motor जिसको हमने यहाँ पर निकाला है। और इसकी पहचान कैसे करोगे आपको मैं बता देता हूँ कि BLDC motor जो होती है ना उसके ऊपर जो इसको हम घुमाएंगे, जैसे मान लीजिए BLDC motor को घुमाएंगे ना तो इसके ऊपर की साइड में कोई शाफ्ट नहीं होती, इसकी पूरी बॉडी घूमती है। और यहाँ पर जो इसके अंदर आर्मेचर लगा होता है वो हमारा फिक्स रहता है और ऊपर की जो बॉडी है ना वो घूमती है। और डीसी मोटर के अंदर क्या होता है, बॉडी फिक्स रहती है और आर्मेचर अंदर की साइड में घूमता है। तो ये हमारी इसकी पहचान होती है। और बहुत सारी BLDC motor ऐसी भी होती है जिसके अंदर जो है शाफ्ट घूमती है, लेकिन भाई वो जो मोटर होती है वो अलग टाइप की होती है, वो आमतौर पे इसके अंदर यूज नहीं होती है। तो आपको इजीली पहचान में आ जाएगी कि इसकी बॉडी घूम रही है ना तो ये BLDC motor है। अब यहाँ पर आप देखिएगा भाई कि यहाँ पर मैं इसको घुमा रहा हूँ ना तो यहाँ पर इसकी पूरी बॉडी घूमेगी, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा अंदर की साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको इसका आर्मेचर जो स्टेटर है वो दिखेगा। और यहाँ पर इसके अंदर वायरिंग हो रही है छोटे छोटे कोर के अंदर, क्योंकि ये जो BLDC motor होती है ना यह काफी आरपीएम में घूम सकती है। अब यहाँ पर इसकी वायरिंग कैसे करेंगे वो आपको दिखा देता हूँ मैं। भाई इसकी वायरिंग से पहले आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ मैं, इसको ऐसे ऐसे हिलाओगे ना आप तो इसके अंदर घुंघरू बजेंगे। ये ये घुंघरू बजने का कारण ये नहीं है कि इसके अंदर कुछ टूट गया है इसलिए आप ये समझो कि ये खराब हो गई तो इसको फेंक दें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये जो आप देख सकते हो ब्लैक ब्लैक जो ऊपर के डिस्क लगी हुई है ना, इसके अंदर लगे हुए छर्रे और डिस्क इसके ऊपर लगने के बाद एक ऊपर की साइड मैग्नेट लगी होती है जो कि हमारे जो छर्रे है उसको पकड़ लेते हैं और यहाँ पर हमारे जो है डिस्क को फिसलने नहीं देते हैं। तो यहाँ पर आपको इसके अंदर से छर्रे निकालने होंगे, क्योंकि अगर छर्रे नहीं निकाले तो ये वाइब्रेट करेगी। मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ इसके बारे में। भाई यहाँ पर इसकी वायरिंग की बात की जाए तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी पीसीबी है और इस पीसीबी के ऊपर हमारी मोटर लगी हुई है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो यार कितनी सारी इसके अंदर वायरिंग है, यहाँ पर बहुत सारी पीने लगी हुई है जो कि यहाँ पर इसके अंदर करंट जा रहा है। लेकिन भाई यहाँ पर हमें बस इसके अंदर तीन वायर के अंदर ही सप्लाई देनी है। अब वो कौन से तीन वायर होंगे मैं आपको आगे दिखाता हूँ। अब यहाँ पर आप देखिए भाई इसके अंदर जो भी वायर लगे हुए हैं ना, सारे सारे पतले पतले वायर जा रहे हैं इसके अंदर। लेकिन यहाँ पर आप देखो तीन वायर जो मोटी साइज के जा रहे हैं ना भाई, ये हमारी मोटर के अंदर जा रहे हैं। दूसरी बात आपको देखना है कि ये जो वायर है ना, तीनों को तीनों हमारी मोटर के यहाँ पर जो वाइंडिंग की गई है, वाइंडिंग के यहाँ पर आपको तीन इस टाइप के पॉइंट दिखेंगे। यहाँ से ये पॉइंट निकले हुए हैं वो डायरेक्टली मोटर के अंदर जा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो पतले पतले वायर है ना, ये देखिए आप यहाँ पर ये जो पतले वायर है ये सारे के सारे इसके अंदर जो लगे हुए थे सेंसर उसके अंदर जा रहे हैं। यहाँ तो हमें यहाँ पर कनेक्शन नहीं करना है, ये तीन वायर जो जा रहे हैं यहाँ पर इस तीनों के अंदर यहाँ पर वायरिंग करनी है। तो यहाँ पर इसके अंदर वायरिंग करते हैं और इसको चालू करके देखते हैं। भाई यहाँ पर इसकी वायरिंग करने के लिए मैं तीन वायर ले लूंगा और यहाँ पर मेरे पास जंपर वायर, तो जंपर वायर का यूज कर रहा हूँ, आप नॉर्मल वायर का भी यूज कर सकते हैं। अब फ्रेंड यहाँ पर हमें तीनों वायर पे वायरिंग जो करनी है आपको ध्यान रखना होगा कि यहाँ पर आप डायरेक्टली तीनों पे वायरिंग भी कर सकते हो, लेकिन भाई यहाँ पर तीनों पे अगर वायरिंग करेंगे ना हम यहाँ पर तो ये काफी आपस में मिल सकते हैं और हमारा शॉर्ट सर्किट हो सकता है। तो यहाँ पर मैंने एक सोल्यूशन निकाला कि ये तीन वायर दिख रहे हैं, इनके बीच में यहाँ पर पीसीबी के ऊपर हम थोड़ा सा रगड़ देंगे इस टाइप से, और रगड़ने के बाद यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर हम इसके ऊपर सोल्डरिंग कर सकते हैं डायरेक्टली। तो यहाँ पर मैं रगड़ने वाला हूँ, यहाँ के एक वायर को यहाँ पर रगड़ दिया, दूसरे को बीच में रगड़ दिया और तीसरे को ऊपर की साइड से रगड़ दिया। तो यहाँ पर तीनों को जो हमारा पॉइंट है वो आपस में मिलने वाला बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर मैं फटाफट से इसके अंदर सोल्डरिंग करके वायरिंग करके दिखा दूँ आपको। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी वायरिंग हो चुकी है और आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने जो वायरिंग करी है एक ऊपर की साइड में करी है, एक बीच में करी है और यहाँ पर तीसरी नीचे की साइड में करी है। इन तीनों वायर में आपको जो है थोड़ी अलग अलग दूरी पे हमारी वायरिंग करनी होगी, वरना ये आपस में टच हो सकते हैं क्योंकि काफी ज्यादा क्लोजली हमारी वायर है यहाँ पर, ठीक है। अब आपको ध्यान रखना है वायरिंग करने के बाद में कि इसको ऐसे नहीं छोड़ना है क्योंकि ये खुल सकता है वापस से, क्योंकि बहुत बारीक से टाँके लगा रखे है। तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, अब यहाँ पर हम क्या करेंगे थोड़ा थोड़ा सा अंदर सुपर ग्लू लगा देंगे। आपको ध्यान रखना है कि इसको पहले आप एक बार वायरिंग करके टेस्ट कर लेना, मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगा कैसे टेस्ट करना है, उसके बाद सुपर ग्लू डाले, ठीक है, वरना हमारी वायरिंग नहीं होगी और सुपर ग्लू डाल दोगे तो वापस से हमारा सोल्डरिंग खुलेगा भी नहीं, बहुत मुश्किल से खुलेगा। तो भाई अब यहाँ पर हमारी वायरिंग भी पूरी हो चुकी है और यहाँ पर चिपका भी दिया है। अब यहाँ पर इसको चालू करके देखेंगे तो भाई आप सभी को पता है कि हमारी जो BLDC motor है उसको चलाने के लिए एक ईएससी की जरूरत पड़ती है हमें। तो यहाँ पर मैंने एक ईएससी ले ली है और यहाँ पर इसका कनेक्शन हम कर देंगे। तो फाइनली जब यहाँ पर क्या करना है कि इसके अंदर कोई प्लस माइनस नहीं होता है, इसके अंदर क्या होता है कि तीन वायर होते हैं, तीनों वायर को आपस में कनेक्ट करना है। आप कोई सा भी वायर कहीं भी लगा सकते हो और अगर आपको डायरेक्शन चेंज करनी है इसकी तो यहाँ पर दो जो वायर है कोई से भी इसके अंदर खोल के उनकी जगह चेंज कर दीजिए, ऑटोमेटिक इसकी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर मैंने तीनों वायर को ईएससी के साथ में कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पर कनेक्ट करने के लिए जो जंपर वायर है वो भी यहाँ पर इस टाइप से कनेक्ट कर रखे है। अब यहाँ पर इसको हम चालू करेंगे। अब यहाँ पर इसको चालू करने के लिए हमारे बारह वोल्ट की बैटरी इसमें इस ईएससी का कनेक्शन में कर दूंगा। तो यहाँ पर हमारा कनेक्शन हो चुका है, आप देखते हो हमारी मोटर लग चुकी है, एसी लग चुकी है और यहाँ पर मैंने सर्वो मोटर टेस्टर लगा दिया ताकि इसकी स्पीड कम यहाँ पर चेंज कर सकते हो और इसको चला सकते हैं। अब यहाँ पर मैं इसको चालू करूँगा तो सबसे पहले इस मोटर को पकड़ लेंगे क्योंकि ये वाइब्रेट करेगी, इसके अंदर अभी भी छर्रे पड़े हुए हैं। तो देखो भाई यहाँ पर ये हमारी मोटर चल चुकी है, आपको ये दिख नहीं रही होगी क्योंकि ये काफ़ी स्पीड में चलती है। इसका मैं आपको साउंड सुना दूंगा। अभी जो माइक लगा हुआ है ना उस माइक को यहाँ पर कनेक्ट करेंगे हम। यहाँ पर मैं पकड़ लेता हूँ, आपको साउंड भी सुना ही जाएगा इसका। तो भाई इस मोटर के अंदर देखो, मैं इसको जैसे बिना पकड़े चालू करूँगा ना तो ये वाइब्रेट करती है बहुत ज़्यादा। ये देखो स्टार्टिंग में जब चालू करेंगे तो वाइब्रेट करेगी क्योंकि इसके अंदर अभी भी छर्रे पड़े हुए हैं, इस छर्रे को हमें निकालना होगा। ये तो भाई सबसे पहले इसके अंदर से हम छर्रे निकालेंगे, उसके बाद इसकी स्पीड भी यहाँ पर आपको चेक करके दिखाएंगे। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो इसके ऊपर के छर्रे थे वो भी हमने निकाल दिया है और ऊपर जो प्लास्टिक का केप था उसको भी यहाँ पर निकाल दिया है। और एक खास बात यह है कि यहाँ पर उस केप को निकालने के बाद यहाँ पर आपको एक रोड दिख जाएगी जिसके अंदर आप अपना प्रोपेलर भी लगा सकते हो। और यहाँ पर आप देख सकते हो इसको मैंने यहाँ पर इस टाइप से ये ओपन भी हो जाता है, इसको इस टाइप से खोलोगे तो ये देख सकते हो हमारी जो मोटर है ये इस टाइप की दिखती है, जैसे drone की मोटर होती है ना उसी टाइप की वायरिंग होती है सब कुछ इसके अंदर। और यहाँ पर मैग्नेट भी लगा हुआ है इसका, ठीक है। तो यहाँ पर अब इसको हम इस टाइप से लगा देंगे और देख सकते हो ये घूमने के लिए तैयार है। अब यहाँ पर मैं इसका आरपीएम भी आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर अब भी इसको मैंने सेट कर दिया है और यहाँ पर मैंने एक टेप भी लगा दी ऊपर ताकि आपको ये घूमता हुआ दिखे, क्योंकि ये जो है ना चलती तो घूमती हुई दिखती नहीं है। तो यहाँ पर मैंने टेप लगा दिया, अब यहाँ पर आपको दिखेगी भी सही। और यहाँ पर इसका जो है हम आरपीएम भी चेक करेंगे। फाइनली क्या यहाँ पर इसको मैं चालू करूंगा तो सबसे पहले इसको ये क्या है कि यहाँ पर मैं रख दूंगा ताकि ये आगे पीछे घूमे नहीं। अब यहाँ पर इसको चालू करते हैं।
फाइनली गाइस हमारी मोटर चालू हो चुकी है। अब यहाँ पर इसका टेस्ट करेंगे। देख सकते हो भाई अभी जो हमारा आरपीएम दिखा रहा है ये चार हज़ार के ऊपर दिखा रहा है, ठीक है। अभी मैं इसको एक बार और जीरो कर देता हूँ। अभी देखो हमारा जो आरपीएम है वो जीरो हो चुका है। अभी भाई हमारा जो आरपीएम है जीरो है इसके अंदर। अभी मैं इसको चालू करता हूँ। ये देखो भाई अभी यहाँ पर मैंने इसको चालू करा है वो तीन हज़ार आरपीएम आ रहा है, चार हज़ार आरपीएम आ रहा है। मैं इसकी स्पीड बढ़ाता हूँ। और भाई ये जो चल रही है ना, इसके लिए माइक भी मैं इसके पास में रखूँगा ताकि आपको इसका साउंड भी सुनाए। इसका मैं माइक यहाँ पर रख देता हूँ, आपको उसका साउंड भी सुनाएगा, ठीक है। अब मैं इसको स्पीड वापस से बढ़ाऊँगा।
देखो भाई इसकी जो आरपीएम है अभी सात हज़ार आरपीएम आ रही है, आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं, आपको दिख रहा होगा। देखो इसका जो आरपीएम सात हज़ार आरपीएम आ रहा है। अभी इसको और स्पीड बढ़ाएंगे। अभी देखो पंद्रह हज़ार हो गया, बीस हज़ार, बाईस हज़ार, अभी देखो भाई चौदह हज़ार आरपीएम आ रहा है इसका, सोलह हज़ार, सोलह हज़ार आरपीएम आ रहा है, सोलह हज़ार, सत्रह हज़ार आरपीएम के आसपास आ रहा है इसका। काफ़ी अच्छा आरपीएम आ रहा है भाइयों। अभी देखो इसके अंदर जो यहाँ पर अभी हमने ना एक बार आप
मैं एक बार इसको चालू करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो मैं इसको चालू करता हूँ। अभी आपको यहाँ पर आवाज़ कम आएगी क्योंकि मैंने इसके ऊपर की टेप हटा दी है, ठीक है। अब चालू करेंगे इसको टेस्ट करना। देखो पाँच हज़ार आरपीएम, इसको फुल थ्रेड देने पर यहाँ पर आप देखो सत्रह हज़ार आरपीएम आ रहा है, काफ़ी ज़्यादा आरपीएम। देखो सत्रह हज़ार आरपीएम आ रहा है, देख सकते हो भाई सत्रह हज़ार आरपीएम बहुत ज़्यादा होता है और ये छोटी सी मोटर है।
तो यार भाई आप सभी ने देखा भी हाल कि इस DVD player के अंदर से सच में drone की मोटर निकलती है और वो जो drone की मोटर का आरपीएम भी आप सभी ने देखा और ये कितनी पावरफुल होती है, इससे आप drone भी बना सकते हो। इसी टाइप के आप जो है चार बॉक्स लेकर चार मोटर निकाल सकते हो और अपना drone बना सकते हो। तो आपको ये वाला वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना और चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको ये वाली वीडियो भी अच्छी लगेगी। इसके अंदर मैंने drone की मोटर बनाकर आप सभी को दिखाई थी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, बाय बडीज।